सो हेलो दोस्तों, आज के इस video में मैं आपको बताऊंगा जैसा आप स्क्रीन पर देख रहे हैं इस तरह का लिरिक्स Status आप Kinemaster Application से कैसे बना सकते हैं। दोस्तों Kinemaster में इस वाले video को बनाना बहुत ही सिंपल है, आप बहुत ही आसानी से इस वाले video को बना सकते हैं। तो इस वाले video को Kinemaster से बनाने के लिए आपको अपने Mobile फ़ोन में Kinemaster Application को ओपन कर देना है। Kinemaster ऐप को ओपन करने के बाद यहाँ पर प्लस के आइकन पर क्लिक करके जिस भी रेशियो में आप video बनाना चाहते हैं उस वाले रेशियो को सिलेक्ट कर लेना है। इसके बाद इमेज एसेट पर जाना है और कोई भी एक बैकग्राउंड सिलेक्ट करके जितनी सेकंड की आप video बनाना चाहते हैं उतनी सेकंड की इसकी टाइमलाइन को बढ़ा देना है। इसके बाद यहाँ पे इसके कलर पे जाना है, जिस भी कलर पे आप ये वाली video बनाना चाहते हैं, जो भी बैकग्राउंड कलर आप रखना चाहते हैं वो बैकग्राउंड कलर पे यहाँ पे आप सिलेक्ट कर लीजिए। तो यहाँ पे कलर चेंज हो जाएगा। इसके बाद स्टार्ट वाले पॉइंट पे आना है, अब ऑडियो पे जाना है, जो भी सॉन्ग पे आपको video बनानी है उस वाले सॉन्ग ऑडियो सॉन्ग को यहाँ पे ऐड कीजिए। सॉन्ग को ऐड करने के यहाँ से बैक आइए। अब यहाँ पे लिरिक्स लिखने होंगे तो जहाँ से आपके सॉन्ग के लिरिक्स स्टार्ट होते हैं वहाँ पे आना है, लेयर पे जाना है, टेक्स्ट पे जाना है और आपके सॉन्ग का जो भी लिरिक्स है वो आपको यहाँ पे लिखना है। लिरिक्स लिखते समय दोस्तों यहाँ पर आपको दो अलग अलग लाइन में लिखना है, ठीक है, ऊपर नीचे की दो लाइन में आपने लिखना है। तो जैसे कि मैं आपको दिखा देता हूँ, तो मैंने कुछ इस तरीके से फर्स्ट वाला लिरिक्स लिखा है, तो आपने इस तरीके से दो लाइन में लिखना है। अगर लंबा है तो, अगर छोटा ही लिरिक्स है तो आप एक लाइन में लिख सकते हो, लेकिन यहाँ पर देखिए मेरा थोड़ा सा लंबा है, तीन वर्ड का है, तो मैं इसको इस तरीके से दो लाइन में लिखूंगा। ओके, इसके बाद ओके कर देना है। तो यहाँ पे इस तरीके से आएगा। अब आपको यहाँ पे कलर पे जाना है, आपके बैकग्राउंड के हिसाब से जो भी कलर मैच होता है वो कलर आपने यहाँ पे रखना है। जैसे कि येलो में ब्लैक वाला एकदम परफेक्टली मैच होगा तो मैं ब्लैक रख लेता हूँ। फिर बैक आना है, फिर फॉन्ट पे जाना है, कोई भी एक फॉन्ट आपको यहाँ से सिलेक्ट कर लेना है, फिर राइट के बटन पे क्लिक लेना। अगर आपको फॉन्ट कुछ ऐड करने कस्टम फॉन्ट, यहाँ पे प्लस के आइकन पे क्लिक करके आप कस्टम फॉन्ट भी यहाँ पे ऐड कर सकते हो। ओके, तो फॉन्ट को सिलेक्ट कर लिया। इसके बाद दोस्तों इसकी साइज को थोड़ी सी आपको बड़ी रखनी है, अपने हिसाब से जितनी भी आप रखना चाहते हो उतने रख दीजिए। इसके बाद अब यहाँ से आपको इसको प्ले कर लेना है, जो भी आपने लिखा है आपके सॉन्ग के हिसाब से जहाँ पे ख़त्म होता है वहाँ पे इसको हमें क्रॉप करना होगा। ओके, तो आपने जो लिखा है इसको आप प्ले कीजिए, जो भी लिखा है वो जहाँ पे ख़त्म होता है सॉन्ग में वहाँ पे रुक जाइए। इसके बाद इसको यहाँ से आप इसको इसके हिसाब से मिला दीजिए, ठीक है, सॉन्ग के साथ मिला लीजिए। अब यहाँ पे इसके इन एनिमेशन में जाना है। इन एनिमेशन में दोस्तों यहाँ से आप नीचे आएंगे और इसको आपको देखिए स्केल अप रखना है, ठीक है, इन एनिमेशन स्केल अप रखना है और 0.5 करना है। अगर आपका सॉन्ग की स्पीड के हिसाब से आप इसको कर सकते हो, तो अगर सॉन्ग फास्ट है तो थोड़ा और भी आप इसको कम कर लीजिएगा, ठीक है। फिर यहाँ से बैक आइए, आउट एनिमेशन पे जाइए और आउट एनिमेशन में आपको यहाँ पे स्केल डाउन रखना है और यहाँ से इसकी स्पीड को आपने सेम वही रखना है जो भी आपने इन एनिमेशन में रखा है। इतना करने के बाद आपका राइट के बटन पर क्लिक कर लेना है। तो यहाँ पर आपका फर्स्ट लिरिक्स बनकर तैयार है। अब आगे का लिरिक्स लिखने के लिए बहुत सिंपल है, यहाँ पे क्लिक कर देना है, तीन डॉट पे जाना है, डुप्लीकेट बनाना है, जो डुप्लीकेट क्रिएट हुआ उसको यहाँ से आगे लेके जाना है।
जहाँ से आपका आगे का लिरिक्स बजेगा वहाँ पर रखेंगे, इसको आप प्ले करेंगे और आगे का जो भी कुछ बजा है, ठीक है, वहाँ पे रुकना है, इस पर क्लिक करना है। और इसमें जहाँ पे ख़त्म होता है, अगर साइज छोटी बड़ी है तो इसका आप टाइमलाइन को इस तरीके से बढ़ा सकते हैं। फिर कीबोर्ड पे क्लिक करेंगे, इसको यहाँ से कट कर लेंगे और आगे का जो भी आपके सॉन्ग में बजा है वो आपने लिखना है। जैसा कि मैंने बताया था, अगर वर्ड छोटा है तो आप सिर्फ एक लाइन में भी आप लिख सकते हो, अगर तीन वर्ड के आसपास होता है तो आप इसको दो लाइन में लिखेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर मेरे दो लाइन दो वर्ड है तो मैं इसको एक लाइन में लिख देता हूँ। तो यहाँ पर मेरे दो लिरिक्स कंप्लीट है। अब आगे आप सेम करेंगे, यहाँ पे जाएंगे, तीन वर्ड जाके डुप्लीकेट क्रिएट करेंगे और इसको आप आगे लेके जाएंगे। और इस तरीके से आप जितनी भी लंबी वीडियो आप बनाना चाहते हो आपको सेम इसी तरीके से आगे आगे लिरिक्स लिखते जाना है। तो सभी लिरिक्स लिखने के बाद आपको इस वाले बैकग्राउंड इमेज पे क्लिक करना है, तीन डॉट पे जाना है और डुप्लीकेट एस लेयर आपने कर देना है। अब इसके बाद यहाँ से आप नीचे आएंगे, क्रॉपिंग पे जाना है, मास्क को आपने एनेबल कर देना है, शेप पे जाना है और शेप में आपको राउंड शेप लेना है और इसको आपको यहाँ से बैक आके अच्छे से राउंड कर देना है। अच्छे से राउंड करने के बाद इसके फीदर को आपने बढ़ा देना है। ओके, कुछ इतना बढ़ा लीजिए, यहाँ से बैक आ जाइए। अब दोस्तों इस लेयर पे आपने क्लिक करके रखना है। ओके, अब आपको देखिए ये जो आपका टेक्स्ट है उसके हिसाब से आपको इसकी साइज बढ़ानी है, ठीक है। इसका जो राउंड बना है उसको आपको अपने टेक्स्ट के हिसाब से बड़ा कर देना है, जैसा कि टेक्स्ट पूरा इसके अंदर आ जाए। इसके बाद आपको इसको तीन डॉट पे जाके सेंड टू बैक कर देना है। तो इस तरीके से आ जाएगा। इसको एकदम परफेक्टली आपने बीच में रखना है और अपने टेक्स्ट के साइज के जितना ही रखना है, ठीक है, इस तरह से। तो यहाँ पे ये काम हो चुका है। इसके बाद अब दूसरे हमें एनिमेशन ऐड करना है, तो स्टार्ट वाले पॉइंट पे आना है। अब यहाँ पर आपको लेयर पे जाना है, स्टिकर पे जाना है, यहाँ से आपको स्टोर के ऑप्शन पे जाना है और यहाँ से आपको एक एब्स्ट्रैक्ट जो लिखा है वहाँ पे आ जाना है, ठीक है। तो यहाँ पे दूसरे नंबर पे एब्स्ट्रैक्ट उस पे जाना है और यहाँ से आप नीचे की तरफ स्क्रॉल कर देना है और यहाँ पे आपको मिल गया रोटो। इसको आपने सिलेक्ट करके यहाँ से डाउनलोड करके इंस्टॉल कर लेना है। यहाँ से बैक आ जाना है और जैसे इंस्टॉल हो जाए बैक आ जाइए। अब यहाँ पे रोटो आ गया, इस पर क्लिक कर लीजिए। अब देखिए बहुत से एनिमेशन आपको यहाँ पे मिल जाएंगे। इसमें जो भी आपको पसंद है उसको आप सिलेक्ट कीजिए कुछ इस तरीके से, ठीक है। आपने जो भी बैकग्राउंड का कलर ऐड किया है उस बैकग्राउंड के कलर में जो भी अच्छे से मैच होता है उसको आपने यहाँ पे रखना है, ठीक है। काफ़ी सारे इसमें जो भी आपको पसंद है उसको आप रख लीजिए। ओके, रखने के बाद आपको इसकी साइज को बड़ा करना है, ठीक है। तो देखिए पहले तो देखिए इसको थोड़ा सा बड़ा कर लीजिए अपने टेक्स्ट के हिसाब से। इतना करने के बाद अब आपको इसको तीन डॉट पे जाके सेंड टू बैक कर देना है। ओके, अब ये हो चुका है। अब दोस्तों आपने क्या कर लेना है, इसको प्ले करेंगे तो कुछ इस तरीके से बनेगा। अभी आपने इसको टेक्स्ट के साथ मिलाना है। तो यहाँ पे देखिए जहाँ से आपका टेक्स्ट स्टार्ट होता है वहाँ पे आना है, ठीक है। इसको आपको वहीं पे रखना है जहाँ से आपका टेक्स्ट स्टार्ट होगा। तो यहाँ पे टेक्स्ट जहाँ पे स्टार्ट होता है वहाँ पे आ जाइए और इसको इसके साथ मिला दीजिए। अब जहाँ पे आपका टेक्स्ट खत्म होगा वहाँ पर इसको भी ख़त्म करना है। तो यहाँ पे देख लीजिए जहाँ पे आपका फर्स्ट वाला ख़त्म होता है वहाँ पे आइए और इसको यहाँ पे इसका छोटा कर लीजिए। तो हमारा फर्स्ट लिरिक्स बन गया है। तो कुछ इस तरीके से हमारा फर्स्ट लिरिक्स बनेगा। इसके बाद दूसरे लिरिक्स में आपको सेम यही करेंगे, जहाँ पे दूसरा स्टार्ट होगा वहाँ पे आपने आ जाना है। आने के बाद लेयर पे जाना है, यहाँ से स्टिकर पे जाना है और रोटो में जाइए और जो भी आपको पसंद है सब में अलग अलग अगर आप लगाएंगे तो काफ़ी ज़्यादा अच्छा आपका बनेगा। तो सब में अलग अलग लगाइए और इसकी साइज़ को जैसा कि मैंने कहा बड़ा करके रखना है और तीन डॉट पे जाना है, सेंड टू बैक कर देना है।
और सेंड टू बैक कर लीजिए। इसके बाद इसको आपने टेस्ट के हिसाब से मिला देना, जहाँ पर भी आपका ये सेकंड वाला लिरिक्स खत्म होगा वहाँ पे आ जाइए और इसकी साइज़ को इसके साथ आप मिला दीजिए। अब दोस्तों चाहो तो इसको अगर आप जो आपने इसको हम प्ले करेंगे कुछ इस तरीके से हमारी ये बन के तैयार होगी। अब जैसे हमने जो लिरिक्स में हमने एनिमेशन दिया है, इन एनिमेशन आउट एनिमेशन अगर आप इसमें भी देना चाहो तो आप दे सकते हो। बहुत ही सिंपल है, आपने क्या करना है, इसके बाद आप क्लिक कर लेंगे। इसके बाद आपको यहाँ से okay out animation in animation आपको ऊपर की तरफ मिल जाएगा। तो यहाँ पे जो भी आपको पसंद है उसको लगा दीजिए, लेकिन जो भी आपने टेक्स्ट में लगाया वही लगाना है, ठीक है। स्केल डाउन लगाना है और स्केल अप यही आपने लगाना है, और जो आपने टाइम रखा है उसका उसे वही टाइम आपको यहाँ पर भी रखना है। ओके, तो सब यही सभी में आपको सेम यही प्रोसेस कर लीजिए और इसी के साथ आपकी ये वाली वीडियो देखिए बन के तैयार हो जाएगी, ठीक है। तो मैं यहाँ पे देखिए दोनों में करके देखिए आपके जितने बाकी के जितने भी लिरिक्स है सभी में आपको इस तरीके से अलग अलग आपने ये वाला एनिमेशन लगा देना है। ओके, तो परफेक्टली आपकी वीडियो कुछ इस तरीके से बनकर तैयार हो जाएगी। जैसे इस तरह से आपकी वीडियो बनकर तैयार हो जाती है। अब आपको वीडियो को एक्सपोर्ट कर लेना है। जैसे एक्सपोर्ट करोगे वीडियो आपकी गैलरी में सेव हो जाएगी। उम्मीद करता हूँ आप सभी को आज की हमारी ये वाली वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो अगर पसंद आए तो लाइक कर लीजिएगा और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब जरूर से कर लीजिएगा।